श्री गनेशा या नमाहा नमशकार दोस्तों दोस्तों ये राशी फल चंदर राशी पर आधरित है चंदरमा का हमारी दैनिक जीवन में विशेश महत्व होता है क्यूकि चंदरमा सबसे गतिमान गरह है और हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते है जैसे चंदरमा एक जैसा नहीं होता हमारा दिन भी एक जैसा नहीं होता तो आईए देखते हैं इस दिन चंदरमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहे है दोस्तो इस दिन चंदरमा आपको बहुत ही शुबफल देने वाले है जी हाँ इस दिन चंदरमा आपकी कुंडली में सब्तम भाव में रहेंगे सब्तम भाव में चंद्रमा के होने से आपका मन शान्त रहेगा प्रसन रहेगा आप टेंशन फ्री रहोगे जोश और उत्साह सुबे से ही आपके अंदर देखने वाला होगा इस दिन खास करके स्त्री और आपके ससुरालपक्ष से लाब होने की आपको बहुत ज्यादा संभावना रहेगी इस समय में आप कई मामलों में सफलता हासिल करोगे आपका लाइप पार्टनर आपको पूरी तरह से सहयोग करेगा इस समय में आप अपनी जन्मभूमी से और विदेश से दोनों और से धन कमा सकते हो इस समय में आपकी आर्थिक सिधी काफी मजबूत रहेगी इस समय में आपको धन कमाने के नए-ने जरिय भी मिल सकते है अगर आप बिजनेस करते है और वो बिजनेस पार्टनरशीप में है तो वहाँ भी आपको अच्छा लाब मिल सकता है इस समय में आपकी बोली में मिठास नजर आएगी और आपकी बुद्धी तीवरगती से काम करेगी आप इस दिन कुछ नया सोचोगे अपने काम को आगे बढ़ाओगे अगर परसनल लाइप के बात करते हैं लव लाइप के बात करते हैं तो इस समय में लव लाइप और बहतर बनने वाली है अपने पार्टर के साथ समय बिताना आपके लिए काफी अच्छा रहेगा मोज मस्ती भरा प्रसन नताव आनन से भरा दिन रहेगा ग्रानक्षत्र आपको आज पूरा सहयोग करेंगे घर परिवार में खुश्णमा माहोल रहेगा अगर स्टूडंट्स की बात करें तो स्टूडंट्स इस समय में बहुत अच्छा परफर्म करेंगे आपके लिए समय बहतरीन रहेगा कॉंसेंट्रेशन अच्छी रहेगी ये समय जम कर पढ़ाई करने का है अच्छे समय का पूरा लाब जरूर उठाए, अपने टारगेट सेट करे और उस और पूरी लगन से बढ़े, काम्यावी मिल कर ही रहेगी अगर स्वास्त की बात करते हैं, सेहत की बात करते हैं, तो इस समय में आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा मानसीक परिशानिया नहीं रहेगी, अच्छे स्वास्त के लिए अच्छा रूटीन बनाए और उस पर चले ताकि आप हमेशा फिट रहे सके अपने स्वास्त के अनुसार अच्छा डायेट प्लान बनाए और उसे अच्छे से निभाए, योगा करे, प्रानयाम करे, सुबह टहलने जरूर जाए, बीमारी आपसे दूर ही रहेगी, इस दिन आपके लिए सफेद रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा, और छे अंक इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है, दोस्तों ये राशीफल चंद्र राशी पर आधरित है, लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह होती है, कि आपके राशीफल परिणाम में बदलाव दीख सकता है, इसलिए राश अगदर्शन की तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छ रहेगा